आज हम इस वीडियो में वैसे स्टूडेंट जो खासकर BHU CHS में 11th में एडमिशन लेना चाहते हैं, इस वीडियो में admission procedure, syllabus, entrance exam और Application form के बारे में, इसके साथ ही सिलेबस, एग्जाम पैटर्न को लेकर, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को लेकर जो भी इन्फॉर्मेशन है लाइक CHS BHU 11 को लेकर, वो कंप्लीट आपको दिया जाएगा। इसके लिए सबसे पहले आपको सर्च करना है गूगल पर जाकर CHS BHU search कर लेंगे। CHS BHU आप जैसे ही जब सर्च करेंगे तो इस तरीके का आइकन दिखेगा। इसके बाद जैसे ही जब आपको दिखेगा, सबसे पहले आपको एडमिशन प्रोसीजर पे क्लिक कर देना है। आप इस पर जैसे जब क्लिक करेंगे, यहाँ से एक न्यू आइकन ओपन होगा। अभी ये ओपन हो रहा है और अब जैसे ही जब ये ओपन होगा तो इस तरीके का आइकन, इसका मतलब ये कि आप BHU के स्कूल जो है उसके ऑफिशियल वेबसाइट पे आ गए हैं। हालांकि ये जो वेबसाइट आपको दिख रहा है सेंट्रल हिंदू बॉयज़ स्कूल, यानी कि ये बॉयज़ वाला वेबसाइट है, लेकिन आप इस बात को लेकर कन्फ्यूज मत होइएगा। यहाँ पे एडमिशन प्रोसीजर के बारे में क्या कहा गया वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, then हम आपको और भी डिटेल है वो देंगे। जैसे कह रहा है admission in the school is taken in class 6, 9, 11, admission procedure in the above class start from first April, यानी कि अप्रैल के मंथ जो आने वाला होगा, जैसे कि वेबसाइट पर अभी अवेलेबल है, यानी इससे पता चलता है कि स्कूल का जो एंट्रेंस या एडमिशन का जो फॉर्मेलिटीज है वो अराउंड अप्रैल में कराया जाएगा। उसका बाद applicant form for admission to above class are available in the month of April third online. Students are admitted to class 6, 9 and 11 through school school entrance ACT और conducted by BHU in the month of May every year. So आपके अप्रैल में फॉर्म फिल कराए जाएंगे और मई में एंट्रेंस होंगे, उसके बाद जून के आसपास में रिजल्ट आएगा और उसके बाद आपके क्लासेस शुरू कर ली जाएंगी। लेकिन यहाँ पे दो चीज़ क्लियर पता चल रहा है, एक Application form को लेकर और दूसरा entrance exam को लेकर। अब आते हैं आपके जो बेसिक प्रोसीजर है, लास्ट ईयर का जो नोटिफिकेशन आया तो वो हम दिखाने जा रहे हैं। लास्ट ईयर जो नोटिफिकेशन आया था उसकी बात करें, लेकिन ये भी हुआ था कि कोविड की वजह से इसमें entrance exam नहीं हुआ था। Application form भी आए थे, फिल भी करा लिया गया था, entrance exam की बात होना था, लेकिन कोविड की वजह से entrance exam ना होकर मेरिट बेस हुआ था। लेकिन इस बार चांस ज़्यादा है आपके entrance exam हो जाएंगे या होकर रहेंगे। बात बाकी है कि Application form फिल करने के लिए अभी तो आया नहीं है, मैंने आपको बता दिया कि मार्च से अप्रैल के बीच में आएंगे, लेकिन आपके लिए रिलेवेंट जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको बता दें। देखिए 11th साइंस की बात कर ले, यानी 11th मैथ्स और बायो और आर्ट्स एंड कॉमर्स का, मतलब बायो का सेपरेट होता है, मैथ्स का सेपरेट पेपर होता है और आर्ट्स एंड कॉमर्स का सेपरेट पेपर होता है, देखा जाए BHU में। इसके बाद अगर हम बात करें इसमें तो इवन जो आपके गाइड आएंगे उसमें साफ मेंशन होता है कि कब आपके एडमिशन के प्रोसीजर होंगे, entrance exam कब होंगे, वो सारी चीज़ें आता है। तो कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन है वो जो मैं आपको बता दूं। देखिए अगर हम 11th में बात कर लें, चाहे वो साइंस बैकग्राउंड को हो या आर्ट्स कॉमर्स के हो, इसमें साफ मेंशन है 18 ईयर मैक्सिमम एज ऑन सितंबर, यानी 18 ईयर से अगर ज़्यादा हो रहा है तो देन आप इस फॉर्म के लिए एलिजिबल नहीं है। एंड डेट ऑफ बर्थ इन्होंने मेंशन कर, तो ये जो है आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया का मेंशन है इसमें।
अब जैसे कि लाइक जैसे जिसने भी टेंथ जहाँ से कहीं से भी किया होगा, एटलीस्ट टेंथ में जो है आपका सिक्सटी परसेंट होना चाहिए साइंस में अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो। लिखा हुआ equivalent in a science stream fifty percent marks above equivalent grade is essential in each maths and science. So at least जो है आपके यहाँ पे फिफ्टी परसेंट भी मेंशन है और सिक्सटी परसेंट भी मेंशन है। तो ये आप रेंज समझे कि फिफ्टी से सिक्सटी परसेंट के आसपास में होना चाहिए, तभी आप इस फॉर्म के लिए एलिजिबल हैं या समझे एडमिशन के लिए एलिजिबल हैं। इसके बाद हम कॉमर्स और आर्ट्स के लिए सेपरेट वीडियो ला देंगे, आप घबराइएगा नहीं। एंड अगर हम इसमें सीट्स को लेकर बात करें, जैसे इलेवन साइंस में बॉयज़ एंड गर्ल्स दोनों का यहाँ पे याद रखेगा, ऐसा नहीं कि सिर्फ गर्ल्स का है। जैसे सीट्स की बात करें तो ट्वेंटी फाइव परसेंट सीट जो है वो सारे में, जहाँ तक सीट्स की बात करें तो इन्होंने रिजर्वेशन का क्राइटेरिया रख रखा है, लेकिन इन्होंने ये फाइनली नहीं किया है कि हाँ ओवरऑल कितने सीट्स, क्योंकि फिफ्टी सीट्स ये बताना चाह रहे हैं कि मैथ्स के वहाँ पे फिफ्टी सीट्स है। इसके अलावा पच्चीस परसेंट सीट जो है इलेवेंथ के एम्प्लॉय वर्ड्स के लिए है, पच्चीस परसेंट जो सीट्स है जो रिजर्व है जो एंट्रेंस के थ्रू आते हैं। तो ये अब इसके बाद अगर हम सेम चीज़ें यहाँ पे पेड सीट भी है, पेड सीट का मतलब जो बच्चे अप्लाई करते हैं उनको पेड सीट का भी मौका दिया जाता है। सी एच बी एस में अगर अगेन बात करें तो फाइव सीट्स जो है वो eleventh on the basis of merit cut off list, merit base पे भी बनता है। इसमें मैथ्स ग्रुप में ट्वेंटी सीट्स, बायो में टेन सीट एंड एंड कॉमर्स में फाइव सीट्स एंड आर्ट्स में फाइव सीट्स रिजर्व हैं पेड सीट वालों के लिए। इसके अलावा अगर हम सिलेबस की बात कर ले, जो मेन इंपॉर्टेंट है सिलेबस की अगर हम इसमें बात करें तो इलेवेंथ का देख लीजिए सिलेबस। मैथ्स वाले ग्रुप के लिए अगर देखा जाए तो English, Hindi, physics, chemistry, mathematics and general studies. और ये जो क्वेश्चन जो सोर्सेस हैं वो आपके क्लास टेन के हैं। Class ten comprising hundred M C Q, आपके हंड्रेड एम सी क्यू रहेंगे। और ये जो हंड्रेड एम सी क्यू वो English, Hindi, physics, chemistry, mathematics से पूछे जाएंगे। जो बायो ग्रुप से लेना चाहते हैं, इलेवन बायो से लेना चाहते हैं, उनके लिए कि फिजिक्स भी रहेंगे, केमिस्ट्री भी रहेंगे, बायो रहेंगे, मैथ्स आपके नहीं रहेंगे और जनरल स्टडीज रहेंगे। तो ये आपके, ये भी जो है आपके हंड्रेड एम सी क्यू से ही पूछे जाएंगे। सो मैं आपको ये फाइनली अभी जो सीट्स को लेकर थोड़ा कन्फ्यूजन था वो मैं आपको यहाँ फाइनल करना चाह रहा हूँ। देखिए यहाँ पे इलेवन मैथ्स में जो टोटल जो सीट्स है वो अराउंड एटी एट सीट्स है, यहाँ पे देख सकते हैं। बायो में जो है ट्वेंटी फाइव है और बस इसमें वही अगर हम ये जो बॉयज़ का सीट्स है मतलब सीट्स है, वही गर्ल्स की अगर बात कर लें यहाँ पे तो मैथ्स में सेवनटीन है और बायो स्ट्रीम में सिक्सटीन सीट्स है। ये फाइनल कर दिया। इसके अलावा ये जो है ना वो पेड सीट वालों के लिए है, कुछ और है जो एंट्रेंस के थ्रू आते हैं उनका है यहाँ पे, तो आप इस पर आइए। अब इसके बाद रिजर्वेशन की बात कर ले तो fifty percent, fifteen not fifty, fifteen percent जो है वो एस सी के लिए है, seven point five S T के लिए और twenty seven percent O B C candidates के लिए है। एंड इसके बाद अगर हम बात करें ओ बी सी में भी आपको सर्टिफिकेट मांगा जाएगा at the time of admission. जिनके अंदर डिसेबिलिटीज है वो भी उनको भी यहाँ पे फ़ायदा मिलता है और जिनके पास एन सी सी का ए सर्टिफिकेट है उनको भी यहाँ पे रिजर्वेशन मिलता है। इसके अलावा इन्होंने सिंपली ये बता रखा है ये काउंसलिंग का जब जैसे सिलेक्शन का जो क्राइटेरिया ऑब्वियसली आप जानते हैं, पहले आपको एंट्रेंस देना पड़ेगा एंड then आपके जो रिजल्ट आएंगे उसके बाद उसके हिसाब से आपके काउंसलिंग होगी। लेकिन entrance exam में आपको मोस्ट प्रोबेबली जो क्वेश्चन पेपर होगा वो ऑफलाइन मेथड होगा, मतलब ऑनलाइन का कोई सीन नहीं रहने वाला होगा और उसमें आपको एक ओ एम आर सीट मिलेगा एंड then उसको सोल्व करेंगे। इसके अलावा इन्होंने यहाँ पे सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन बता दिया ताकि जब आप इनके जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा तो आपको क्या क्या पढ़ना होगा उन उसके बारे में। जैसे साइंस वाले जो कैंडिडेट्स हैं, मैथ्स वाले को देखिए क्या पढ़ना पड़ेगा और बायो वाले को देख सकते हैं ये पढ़ना पड़ेगा वहाँ पे एडमिशन लेने के बाद। वही अगर इसमें बात करें Application form का तो जो मैंने आपको बता दिया है, लेकिन नॉर्मली इनके जो Application form फी का के जो चार्जेज हो, होते हैं वो सिक्स हंड्रेड जनरल ओबीसी के लिए और एस सी एस टी के लिए थ्री हंड्रेड होते हैं Application form अप्लाई फिल करने के चार्जेज। एंड uh, इसके अलावा जो भी रिलेवेंट इन्फॉर्मेशन था मैंने आपको बता दिया है। इसके साथ ही यहाँ पे ये भी ऐड कर दूँ, आने वाले जो भी अपडेट्स आते हैं खासकर BHU CHS को लेकर या और भी जो भी अपडेट्स आते हैं उसको लेकर अगर आप अपडेटेड रहना चाहते हैं तो इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लिए, क्योंकि अभी के हिसाब से जो हमारे पास इन्फॉर्मेशन था वो मैंने आपको अपडेट कर दिया है। आने वाले टाइम में जो भी इन्फॉर्मेशन आएगा आपको ज़रूर अपडेट करी जाएगी। साथ ही अगर किसी खास टॉपिक पर वीडियो चाहिए कमेंट कर दीजिएगा, उस पर वीडियो आ जाएगा। अभी मैंने आपको इलेवेंथ साइंस में मैथ्स ग्रुप वाले स्टूडेंट्स के लिए और बायो वाले ग्रुप्स के लिए जो हमने वीडियोज़ बना दिया है। आर्ट्स वाले और कॉमर्स इस सेपरेटली सब पे वीडियो आ जाएगा, अपडेटेड रहिएगा। Thank you.